है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। और आज कक्षा दसवीं के लिए हिंदी विषय में कार्यपत्रक संख्या 24 यानी worksheet नंबर 24 आई हुई है तीन नौ दो हज़ार इक्कीस के लिए। और इसमें सूर के पद आपके लिए दिए गए हैं। <clears throat> तो अब आज हम इसको पढ़ेंगे, इसको समझेंगे और इसमें दिए गए प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। यहाँ पर क्या लिखा है देखिए प्यारे बच्चों, जैसा कि पिछली बार हमने पाठ सूरदास के पद से तृतीय पद का आ, को भाव एवं अर्थ के आधार पर समझा था, आज हम उसी कविता पाठ से अगले पद को पढ़कर समझेंगे। तो पिछले में हमने तृतीय पद पढ़ा था और आज उससे आगे का पद पढ़ेंगे। तो पद है, इसको पढ़ने से पहले, इसे शुरू करने से पहले आप सभी इस वीडियो को अपने सभी मित्रों को शेयर जरूर करें जो भी कक्षा दसवीं में पढ़ रहे हैं। साथ ही साथ अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए पढ़ते हैं पहला पद। पहला पद है, हमारे हरिहारिल की लकड़ी, मन क्रम बचन नंद नंदन उर, यह दृढ़ करी पकरी। जागत सोवत स्वप्न दिवस निशि, कान कान जकरी। सुनत जोग लागत है ऐसो, ज्यो करुई कर ककरी। सु तो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी ना करी। यह तो यह तो सूरज सूर तिनहि लो सौंपे, जिसके मन कचरी चकरी, जो जिसके मन चकरी। तो ये यहाँ पर पद आपके लिए यहाँ पर दिया गया है। अब इसमें हम देखते हैं अपरिचित शब्द। अपरिचित शब्दों को पढ़ते हैं, इनको अपनी कॉपी में जरूर लिखना आपको। हारिल का मतलब है एक पक्षी का नाम है हारिल। कर्म मतलब क्रम का मतलब हो गया कर्म। उर, उर का मतलब हो गया हृदय। निशि का मतलब हो गया प्रत्येक। और कान का कान्हा। और जोग, जोग का अर्थ है योग। करुई का मतलब कड़वी और व्याधि का मतलब बीमारी। तो अब हम इसके भावार्थ को समझते हैं। इसका अर्थ क्या है कि सूरदास जी इन पंक इन पदों में गोपियां, सूरदास के इन पदों में गोपियां उद्धव से यह कह रही हैं कि हमारे हृदय में कृष्ण के प्रति अटूट प्रेम है जो किसी योग संदेश के द्वारा कम होने वाला नहीं है। तो जो गोपियां हैं, पिछले पद में भी हमने पढ़ा था कि उद्धव जो है कि क्या करके लाए थे, एक संदेश लेकर आए थे श्री कृष्ण भगवान का गोपियों के लिए। ठीक है, द्वारका से श्री कृष्ण जी ने उद्धव को भेजा था और कहा कि ब्रज में गोपियों के लिए आप योग संदेश लेकर जाइए, तो उसे लेकर गए थे। तो उनसे गोपियां कह रही हैं कि श्री कृष्ण के प्रति अटूट प्रेम है क्या हमारे हृदय में, जो किसी योग संदेश के द्वारा कम होने वाला नहीं है। हमारे हृदय में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम मन, वचन, कर्म के द्वारा इतनी दृढ़ता के साथ जुड़ा हुआ है जैसे हारिल पक्षी अपने पंजों में लकड़ी को पकड़ पकड़कर रखता है। तो जो श्री कृष्ण के प्रति उनके मन, वचन, क्रम कर्म में जो उनके श्री कृष्ण के प्रति प्रेम गोपियों के मन में, हृदय में बसा हुआ है, वो ऐसे चिपका हुआ है जैसे हारिल पक्षी के पंजों में लकड़ी, जैसे वो लकड़ी को पकड़ के रखती है, ऐसे ही हमारे हृदय ने भी प्रेम, हमारे हृदय में भी श्री कृष्ण के प्रति प्रेम चिपका हुआ है, लगा हुआ है। आपका योग संदेश सुनकर ऐसा लगता है जैसे हमने किसी कड़वी ककड़ी का स्वाद चख लिया हो। और जो योग संदेश उद्धव जी आप दे रहे हो, वो ऐसे लग रहा है जैसे हमने कड़वी ककड़ी चख ली हो। यह एक ऐसी बीमारी की तरह प्रतीत होता है जिसके बारे में हमने ना तो सुना है, ना देखा है और ना किया है। तो जो आपका जो संदेश लाए हो कि श्री कृष्ण जी अब नहीं आएंगे, अब यहाँ नहीं आएंगे, वो वहीं रहेंगे, वो ऐसी बीमारी की तरह हो गया है जो हमने ना कहीं देखी है, ना सुनी है, ना कहीं कहीं किया है। ठीक है, इसलिए हे उद्धव, यह संदेश उन्हीं को दीजिए जिनके मन जिनके मन चक्र या चक्री की तरह चलायमान हो। यानी कि हे उद्धव, इस योग संदेश को आप उसी को दीजिए जिसका मन क्या है, एक चक्री की तरह घूम रहा हो। चक्री यानी सुदर्शन चक्र की तरह चलायमान मतलब चल रहा हो। तो श्री कृष्ण जी के पास जैसे सुदर्शन चक्र है, जिसका मन उस तरह से घूम रहा हो, यानी चारों दिशाओं में घूम रहा हो, आप उसको यह संदेश दीजिए। यह संदेश हमारे किसी काम का नहीं। ठीक है, तो आशा है कि आपको ये पंक्तियाँ अच्छी भी लगी होंगी और इनका अर्थ भी समझ में आ गया होगा, अपरिचित शब्दों से भी आप परिचित हो गए होंगे। तो चलिए अब देखते हैं इसमें दिए गए प्रश्नों के प्रश्न और उनके उत्तर। तो यहाँ पर हरि से क्या तात्पर्य है? पहला प्रश्न है, हरि से क्या तात्पर्य है? तो हरि से मतलब हो गया श्री कृष्ण कृष्ण, ठीक है। अब आगे देखिए प्रश्न नंबर दो, जो करवी ककरी में कौन सा अलंकार प्रयुक्त हुआ है? तो जो करवी ककरी में, यहाँ पे जो आ रहा है, ठीक है, तो इसमें आता है उत्प्रेक्षा अलंकार आएगा, ठीक है। अगला देखिए, गोपियों ने उद्धव के योग संदेश की तुलना किससे की है? ठीक है, उद्धव के योग संदेश की तुलना किससे की है? एक बीमारी से, जो कहीं सुनी भी नहीं है, हमने जानी भी नहीं है और की भी नहीं है, तो इस तरह की बीमारी या कड़वी ककड़ी से, ठीक है, ये दोनों में से आप लिख सकते हैं। वैसे कड़वी ककड़ी भी अच्छा रहेगा, तो कड़वी ककड़ी आप लिखेंगे। आगे देखिए प्रश्न नंबर चार, गोपियों ने उद्धव के योग संदेश को किन लोगों को सौंपने को कहा है? तो गोपियों ने उद्धव जी से क्या कहा है कि उस योग संदेश को किसको सुनाइए? आप इस योग संदेश को उनको सुनाइए जिनका मन किसके समान है? चक्री के समान है, चक्री के समान। ठीक है, तो ये थे बच्चों इस गद्यांश से संबंधित प्रश्न उत्तर। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गए होंगे। इन सभी प्रश्नों को अपनी कॉपी में उत्तर सहित लिखिए, इसके भावार्थ को भी लिखिए, इसमें कठिन शब्दों को भी लिखिए। इससे आप की लिखने की प्रैक्टिस भी अच्छी रहेगी, राइटिंग सुधरेगी। तो ये वीडियो आप ध्यान से देखिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।